आज हम बनाएंगे आलू पोहे के साथ बना हुआ ये बहुत ही tasty extra crispy veggie sticks. ये जो स्टिक्स हैं ये बाहर से एक्स्ट्रा क्रिस्पी रहेंगी क्योंकि हम इसमें एक डिफरेंट सी कोटिंग करेंगे और साथ में अंदर एक चीज़ी सरप्राइज़ रहेगा। बहुत ही ज़्यादा यमी बनती हैं ये और बनाने में भी ना इसे मैक्सिमम पाँच दस मिनट का टाइम लगेगा। एकदम सिंपल और आसान सी रेसिपी है, बट खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनते हैं ये। तो फटाफट से इसकी रेसिपी को शुरू कर लेंगे और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक cup poha. Normal regular poha जो हम रूटीन में ब्रेकफास्ट में यूज़ करते हैं वही है ये। इस पोहे को ना हम थोड़े से पानी में पाँच मिनट के लिए भिगो कर रख देंगे। आ इसके बाद अब हम इसे छान लेंगे। छानने के बाद ना इसे थोड़ी देर के लिए एक साइड पर रख दीजिएगा ताकि जितना भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकल जाएगा और पोहे हमारे एकदम से इस तरह से फूले हुए मिलेंगे और ड्राई मिलेंगे आपको। ध्यान रखिए कि पोहे में कोई भी पानी नहीं होना चाहिए। अगर आपको लगे कि अभी भी पानी है तो आप हल्का सा उसे निचोड़ कर पानी निकाल दीजिएगा। तो बस poha तैयार है। अब हम लेंगे थोड़े से आलू। तो तकरीबन तीन medium साइज़ के उबले हुए आलू लिए मैंने। इस आलू को हमें अच्छे से मैश कर लेना है। चाहो तो कद्दूकस भी कर सकते हो इसे। तो बस आलू को मैश करने के बाद अब हम इसमें बाकी के Ingredients ऐड करेंगे। तो पहले मैं इसमें डाल रही हूँ ये poha. आप देख रहे हो कि एकदम सॉफ्ट और फूला हुआ है ये। साथ में इसमें डालेंगे एक छोटे साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज, एक छोटे साइज़ के बहुत बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, आप कोई भी और सब्ज़ी डाल सकते हो, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे एक छोटा चम्मच, मैंने कद्दूकस करके लिया है इसे। थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे और साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ ढाई बड़े चम्मच चावल का आटा यानी कि Rice flour. इससे इसमें क्रिस्पीनेस और बाइंडिंग आ जाएगी। बट अगर आपके पास ये नहीं है आप इसकी जगह बेसन भी ले सकते हो। अच्छा, आटे की क्वांटिटी ना बहुत ज़्यादा ऐड मत करिएगा, नहीं तो बाद में आपको कच्चे आटे जैसा टेस्ट आएगा। तो दो से ढाई बड़े चम्मच के आटा डाला मैंने इसमें। साथ में अब हम सीजनिंग ऐड करेंगे। तो एक छोटा चम्मच या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे भुना जीरा पाउडर, आधे छोटे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा Chat Masala चटपटे फ्लेवर के लिए, और आधा छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ काला नमक। तो बस इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और साथ साथ में ना इसे अच्छे से मैश भी कर लीजिएगा ताकि ये एक डो की फॉर्म में आ जाए। तो बस हमारा डो तैयार हो गया है। स्टेज के ऊपर आप चाहो तो इसे टेस्ट करके चेक कर लो, अगर नमक मिर्ची कुछ कम है तो वो ऐड कर सकते हो आप। तो डो को रखेंगे एक साइड पर। और इसके बाद अब हमें चाहिए थोड़ी सी Cheese cubes. ये प्रोसेस Cheese cubes हैं। तो सबसे पहले इस चीज़ क्यूब को ना हम सेंटर से डिवाइड कर लेंगे इस तरह से दो पार्ट्स में, यानी कि एक चीज़ क्यूब के साथ ना हम दो स्टिक्स बनाएंगे। और इसके बाद अब हमें चाहिए होगी थोड़ी सी स्टिक्स, जिसके लिए मैंने ये आइसक्रीम स्टिक्स ली हैं। ये आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी। तो इन सारी चीज़ों के साथ अब हम अपनी ये स्टिक्स बनाएंगे, जिसके लिए ये जो हाफ पार्ट है ना चीज़ क्यूब का, जिसको हम एक स्टिक में यूज़ कर रहे हैं, इसको मैं सेंटर से एक बार फिर से हॉरिजॉन्टली डिवाइड कर रही हूँ ताकि ये जो थिकनेस है इसकी ये आधी आधी हो जाए। तब हम अपने पास ये एक जो स्लाइस है चीज़ की, इसके ऊपर अब हम रखेंगे अपनी ये स्टिक। तो स्टिक के सेंटर में हमें ये चीज़ स्लाइस रख लेनी है और ऊपर से दूसरा पार्ट रख दो इस चीज़ क्यूब का।
तो हल्का हल्का सब हम इसे प्रेस करेंगे ताकि चीज़ जो है ना ये आपस में थोड़ा सा चिपक जाए। तो बस इस तरह से पहले सारी स्टिक्स को बना लेंगे। आ इसके बाद अब हम लेंगे अपना ये aloo मिक्सचर और काफ़ी सारा पोर्शन इसका लेकर इसको इस तरह से हाथों में रख के फ्लैट कर लेंगे। और इसके सेंटर में रखेंगे अब हम अपनी ये चीज़ वाली स्टिक और इसे हम इसके अंदर इस तरह से स्टफ़ कर देंगे। तो बस हल्का हल्का से इसको अच्छे से स्टफ़ कर देंगे, कहीं से भी चीज़ बाहर नहीं आएगा और इसकी शेप को इस तरह से थोड़ा सा एडजस्ट कर देंगे। तो बस इस तरह से हमारी ये एक स्टिक तैयार हो गई है। इसी तरह से पहले बाकी की स्टिक्स को तैयार कर लेंगे। आ इसके बाद ना अब हम इसे कोट करने के लिए एक स्लरी बनाएंगे, जिसके लिए एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ तीन बड़े चम्मच मैदा और साथ में डालेंगे तीन बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। आप चाहो तो सिर्फ मैदा भी यूज़ कर सकते हो। और साथ में डालो आधा छोटा चम्मच नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्ची पाउडर। और इसके बाद ना अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसकी स्लरी तैयार कर लेंगे। तो बस स्लरी तैयार हो गई है और आप देख रहे हो कि ये रनी रहेगी, बट एक कोटिंग कंसिस्टेंसी है ताकि ये अच्छे से हमारी स्टिक्स को कोट कर सकें। तो बस इस स्लरी को अब हम एक साइड पर रखेंगे। आ इसके बाद इन स्टिक्स को कोट करने के लिए ना मैंने यहाँ पर ये थोड़े से nachos लिए हैं। मैं आज nachos के साथ इसे कोट कर रही हूँ। आप अपने मनपसंद किसी भी चिप्स या कुरकुरे के साथ कर सकते हो या फिर कॉर्नफ्लेक्स को क्रश करके यूज़ कर सकते हो, या फिर ये चीज़ें अवेलेबल नहीं हैं तो आप सिंपल ब्रेड क्रम्स ले लो और उसके साथ भी इन स्टिक्स को कोट कर सकते हो। तो इन nachos को या चिप्स, कुरकुरे जो भी आप यूज़ कर रहे हो ना, इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है, हल्का सा कोर्सली ग्राइंड हो गया ये। तो बस सारी तैयारी हो गई है। अब हम इन दोनों चीज़ों में अपनी इन स्टिक्स को कोट करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक स्टिक लेंगे और इसे डिप करेंगे इस कॉर्नफ्लावर और मैदे की स्लरी में। इसके साथ इसे अच्छे से कोट कर लेंगे और फिर इसे कोट करेंगे nachos के साथ। nachos की जगह जैसे मैंने पहले भी बताया कि आप चिप्स, कुरकुरे, कॉर्नफ्लेक्स या फिर ब्रेड क्रम्स यूज़ कर सकते हो। तो बस हमारी ये एक स्टिक तैयार हो गई है। इसी तरह से पहले बाकी की स्टिक्स को कोट कर लेंगे और इस तरह से इन्हें कोट करने के बाद ना आप इन स्टिक्स को चाहो तो किसी एयरटाइट कंटेनर में डाल के फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हो। जब भी आपका दोबारा खाने का मन करे आप इसे निकालिए और फ्राई करके सर्व कर दीजिए। तो बस इस तरह से इन स्टिक्स को कोट करने के बाद अब हम इन्हें फ्राई करेंगे, जिसके लिए तेल को मैंने medium गर्म किया है। तो इसमें अब हम अपनी ये स्टिक्स डाल देंगे और इसे ना अब हम लो medium फ्लेम के ऊपर फ्राई करेंगे तब तक जब तक कि ये पूरे अच्छे से क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ध्यान रखिए कि फ्लेम को लो medium रखिएगा ताकि अंदर का चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो सके। अगर फ्लेम हाई रहेगी तो ऊपर का कलर एकदम से चेंज हो जाएगा और चीज़ मेल्ट नहीं हो पाएगा। तो बस थोड़ी देर तक फ्राई करने के बाद अब आप देख रहे हो कि कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया इसके ऊपर और एकदम अच्छे से क्रिस्पी हो गई हैं ये। तो इसे अब हम निकाल के एक टिश्यू टाल पर रख लेंगे और इसी तरह से बाकी के स्टिक्स को फ्राई कर लेंगे। और इसके बाद अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। अपनी मनपसंद सॉस या चटनी के साथ इसे सर्व करो, ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगी। बाहर से ये एकदम क्रिस्पी रहेंगे और ऊपर से nachos के साथ बने हैं तो nachos का एक अलग सा फ्लेवर होगा और साथ में वो aloo मिक्सचर और बीच में चीज़ बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा ये। तो आप भी ट्राई करो इस रेसिपी को, मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। पिक्चर शेयर कर सकते हैं इन सारी रेसिपीज़ की आप मेरे इंस्टाग्राम पर। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।